हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं परमानेंट सरकारी नौकरी की, और ये जो vacancy आई है स्पेशली महिलाओं के लिए है। महिलाओं की सीधी भर्ती के तीन नए विज्ञापन जारी किए गए हैं। तो चलिए देख लेते हैं, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है। अंत तक वीडियो को बने रहिएगा, तीनों विज्ञापन हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले जो हम बात कर लेते हैं, vacancy rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के द्वारा आई है। विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया है 13 फरवरी 2024 को। दूसरा विज्ञापन की अगर हम बात करें तो ये विज्ञापन भी जो है 13 फरवरी 2024 को ही जारी किया गया है। तीसरा विज्ञापन जो कि महिला पर्यवेक्षक सीधी भर्ती 2024 का है और ये विज्ञापन भी 13 फरवरी 2024 को। तो चलिए एक एक करके सारी चीजें हम देख लेते हैं। तीनों ही vacancy सरकारी परमानेंट job की है। विज्ञापन संख्या एक ऑब्लिक 2024। तो ये अलग-अलग विज्ञापन है, ध्यान में रखना है। पद का नाम है पर्यवेक्षक सुपरवाइजर, ये है महिला अधिकारिता विभाग, इससे vacancy है। कुल जो है 176 vacancy आई है। गैर अनुसूचित क्षेत्र की 142 है, अनुसूचित क्षेत्र की 34, 34 vacancy है। अभ्यर्थियों के लिए जो विशेष निर्देश ये है कि जिनके पास सीईटी क्वालिफाई है स्नातक स्तर का, तो वो बिल्कुल यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। ग्रेजुएशन complete होना चाहिए। किसी भी स्ट्रीम से अपने, आपने ग्रेजुएशन complete किया है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर आवेदन करने के योग्य हो जाते हैं। पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर दिया हुआ है। भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक, बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर आवेदन करने के योग्य हैं। साथ में जो है ग्रेजुएशन के साथ में हिंदी में काम करने का ज्ञान और rajasthan की संस्कृति का ज्ञान होना जरूरी है। तो ये जो इस भर्ती के लिए वही उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं जिनका सीईटी क्वालिफाई है स्नातक स्तर का, ग्रेजुएशन लेवल का। आयु सीमा जो है यहाँ पर 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष तक की रहने वाली है। अधिकतम आयु सीमा में छूट यहाँ पर कहा गया है कि अगर सामान्य वर्ग की महिला है तो 5 वर्ष की छूट है, यानी बाहरी राज्य की कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में काउंट होंगी तो उनके लिए भी जो है 5 वर्ष की छूट है। rajasthan की अगर मूल निवासी है महिला अभ्यर्थी तो उसे 10 वर्ष की छूट है। ठीक है, वहीं पर इस vacancy के लिए पुरुष अभ्यर्थी अगर आवेदन करना चाहेंगे तो 5 वर्ष की छूट है। rajasthan के मूल निवासी, एस सी, एस टी, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के पुरुष अभ्यर्थी के लिए। ठीक है, अभी जो है सिलेक्शन कैसे होगा, तो सिलेक्शन जो है वो एक एग्जाम होगा, उसके बाद जो है सिलेक्शन रहेगा। परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम यहाँ पर दिया हुआ है। rajasthan का जो है यहाँ पर rajasthan Indian and world history आपकी यहाँ पूछी जाएगी, आर्ट एंड कल्चर भी होगा, उसके बाद जो है polity के क्वेश्चन रहेंगे, कंप्यूटर के रहेंगे, geography रहेगी, rajasthan इंडिया वर्ल्ड की, general science, maths, reasoning, Hindi, English, ये सारी चीजें आपकी पूछी जाने वाली है। 300 मार्क्स का क्वेश्चन paper रहेगा। अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं vacancy जो है, आ, ये अलग-अलग विभाग है, ध्यान में रखना है। वो विज्ञापन संख्या वन ऑब्लिक टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर जो कि मैंने आप लोगों को अभी बताया। दूसरा है ये विज्ञापन संख्या थ्री ऑब्लिक टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, ये जो है ये भी पद का नाम है पर्यवेक्षक। मैंने आपको बताया अलग-अलग विभाग है। इस विभाग का नाम है rajasthan महिला एवं बाल विकास। इसमें कुल पदों की संख्या जो है 202 है, जिसमें नॉन टीएसपी एरिया के 175 और टीएसपी यानी अनुसूचित क्षेत्र के 27। यहां पर इन्होंने एक कंडीशन लिख दी है कि इन पदों पर केवल वे अब महिला अभ्यर्थी ही आवेदन करने के पात्र हैं जिनको आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का कम से कम 10 वर्ष का अनुभव प्राप्त हो। ठीक है, तो ये कंडीशन यहाँ पर रहती है। उसके बाद जो है और भी देख लेते हैं यहाँ पर अलग से जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर दी गई है, पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता। तो ग्रेजुएशन के साथ में बता दिया है 10 साल का अनुभव होना चाहिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के रूप में काम करने का। साथ में आपके पास कोई भी डिप्लोमा और डिग्री अगर आपके पास है कंप्यूटर की कोई भी, तो आप बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल है। या फिर Rajasthan state certificate course in information technology RSCIT अगर आपने किया है, जो कि वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी कोटा के द्वारा करवाया जाता है, ये भी अगर आपने कर रखा है तो भी आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं इस vacancy के लिए। ठीक है, यहाँ पर जो सिलेक्शन रहेगा तो इसमें भी जो है एग्जाम होगा। आयु सीमा सभी में समान है, आयु सीमा में छूट जो कि मैंने आप लोगों को अभी बताई थी वही इसमें भी रहने वाली है। परीक्षा का आयोजन या तो कंप्यूटर आधारित परीक्षा हो सकती है या टैबलेट आधारित परीक्षा हो सकती है या फिर ओएमआर बेस्ड भी एग्जाम हो सकता है। जो भी कंडक्ट करवाए जाएंगे उसकी सूचना आप लोगों को मिली जाएगी। आवेदन कैसे करना है वो आपको देखना होगा। यहाँ पर आवेदन का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल यहाँ पर दिया हुआ है। ये मेन वेबसाइट का लिंक है जहां से आप लोगों को विज्ञापन देखने को मिलेगा और पूरा प्रोसेस आप जान सकेंगे कैसे आवेदन करना है। फिलहाल जो है vacancy के लिए क्वालिफिकेशन, वेतन वगैरह क्या रहने वाला है, ये सारी चीजें हम यहाँ कवर कर रहे हैं। आप चलिए देख लेते हैं तीसरी vacancy, ये है विज्ञापन संख्या five oblique two thousand twenty four. तो एडवर्टीजमेंट नंबर वन, थ्री और फाइव ये तीनों ही जो है vacancy है जो कि महिलाओं के लिए स्पेशली काफ़ी अच्छी है, क्योंकि ये जो है बिल्कुल गवर्नमेंट job है, परमानेंट vacancy है। इसमें जो है कुल पदों की संख्या आई है 209 और ये है महिला एवं बाल विकास विभाग। इसके अंतर्गत कहा गया है कि सीईटी स्नातक स्तर का 2022 ये आपका क्वालिफाई होना चाहिए। तो दो विज्ञापन में कहा गया है कि आपके पास जो है स्नातक स्तर का सीईटी होना चाहिए, आपका जो है क्वालिफाई होना चाहिए। और एक विज्ञापन में हमने देखा कि वहां पर 10 वर्ष का अनुभव मांगा गया है आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के रूप में। अब देख लेते हैं कि यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या कही गई है। क्वालिफिकेशन इसमें भी वही मांगी गई है, ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए और साथ में कंप्यूटर का डिग्री या डिप्लोमा कोई भी आपके पास हो तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर एलिजिबल हैं। आरएससीआईटी अगर आपने किया हुआ है तो भी एलिजिबल है। Diploma in computer science and engineering from a polytechnic institute तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएशन के साथ में, या फिर ट्वेल्थ के साथ में कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन आपका एक सब्जेक्ट के रूप में रहा हो, डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट तीनों वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा सभी में समान है और आयु सीमा में छूट जो है वो मैंने आप लोगों को अभी बता ही दी है। काफी अच्छी vacancy है। तो इसमें भी जो है परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। बोर्ड के पास परीक्षा की दिनांक एवं स्थान में परिवर्तन करने का अधिकार सुरक्षित है, यानी अभी जो है केवल फॉर्म ही अप्लाई होंगे, एग्जाम कब होगा इसकी सूचना जो है वेबसाइट पर आ जाएगी। इसके लिए जो है परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम में लिख दिया गया है कि परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम विभाग से प्राप्त होने पर यथाशीघ्र वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो किसी में तो परीक्षा की स्कीम और जो syllabus है वो बिल्कुल बता दिया गया है और किसी में अभी नहीं बताया है, आ जाएगा जैसे ही आप लोगों को सूचना दे दी जाएगी। तो तीन vacancy की बात की है इस वीडियो में हम लोगों ने। एक तो है विज्ञापन संख्या one oblique two thousand twenty four, दूसरा है विज्ञापन संख्या तीन और तीसरा है विज्ञापन संख्या पांच। तीनों ही अलग-अलग vacancy है, ध्यान रखिएगा। जैसे ही आप Rajasthan staff selection board Jaipur main website पर आते हैं rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड की, तो news एंड नोटिफिकेशन में आपको देखने को मिलेगा तेरह फरवरी के तीन नए विज्ञापन, advertisement for direct recruitment of supervisor women 2024, next है women empowerment supervisor exam 2024, third है anganwadi worker quota supervisor women 2024। ये तीनों ही अलग-अलग विज्ञापन है, ध्यान रखिएगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जैसे ही vacancy आती है, जिस भी राज्य की vacancy होगी तो आप लोगों के लिए जो भी इंपॉर्टेंट होगा बिल्कुल आप लोगों को सूचना समय पर मिलेगी। Thank you.